यह देखें जी हमारे घर में ओरिंज के ट्रीज हैं तो यहां से मैं तोड़ने लगी हूँ फ्रेश ओरिंज मैंने कहा कि दूप काफी ज्यादा निकली हुए क्योंकि कल तो यहां पे सारा दिन बारिश होती रही है तो अभी मैं सोच रही थी कि बनाती हूँ मैं फ्रेश ओरिंज जूस यह देखें बहुत ही यह देखें जबरदर्स लग रहे थे तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ और जिसे इसको औरिंज पसांद है मुझे बताएं और जिसको चाहिए वो आके तो मेरे घर आके तो यह फ्रेश ओरिंज लेके जा सकता है यह देखें अभी काफी ज़्यादा है यह चेक करें एक ट्री यहाँ पे है इससे मैंने अभी नहीं तोड़े क्योंके यह थोड़े से डिफरेंट है चले मैं आपको यह भी दिखाती हूं वो वाले और टाइप के हैं यह वाले और टाइप के हैं वो काफी ओरिंज उनका गलर था यह थोड़े से यालो यालो है लेकिन है यह य किस किस को अरेंज पसान्द है यहां पर मैंने फ्रेश ओरेंज दोड़े जूस बनाने के लिए तो मैंने का चलिए जी आप लोगों से भी मैं पूछती हूं कि किस-किस को औरेंज पसान्द है तो चलिए अभी हम चल के तो इनका बनाते हैं औरेंज जूस और माशाला ये देखें इस ट्री पे कितने ज्यादा भी औरेंज लगे है वह सामने वाले ट्री से मैंने तो लिए थे कुछ तो बाकी ये जो है ये जरा थोड़ी से डिफरेंट टाइप की है लेकिन बहुत मज़े की है ये देखें जी औरेंज मैंने यहाँ पे काट ले हैं और अभी हम बनाते हैं इनका जूस ग्लास मैंने में वी लिए रेडि कह लिया है और कुछ जो है जो बच गिया मेरे पास है इसको मैं ठेव कर लेती हूँ इसमें और यह देखें जी अभी भी यह बच गया है कि अब बजार से औरिंज लेके आई थी और यह है जी वह बच चुके हैं जी जा मैं दोबारा बना लूँगे तो चलें जी आई अब इसको हम पीते हैं यह देखें जी फाइनली अभी मैं जिस द्रख से मैंने औरिंज तोड़े थे मैं उसके पास जूस का गिलास लेके आगी हूँ वह जैसे कहते हैं शुद्द देसी गी तो यह जिनाब शुद्द औरिंज जूस है बिलकुल फ्रेश यह हमारे जो बगात इन से तोड़ा गया है सॉरी औरिंज को तोड़ा गया है और फिर जूस निकाला गया है और फाइनली मेरी महन्दी का कलर भी चेक करें कैसा है तो मैं इंजुआई करी हूँ जी यह औरिंज जूस तो आप इंजुआई करें देखके